कि हलोग एस वेल्कम वैक टू देशपाल ब्रॉक आज दोस्तों मैं आपको दिखाने वाला हूँ मैं ढखाने वाला हूं परहाना पार हुई परहाना दोस्तों ने प्लोट लिया था तो और जैसी है तो वही यह दोस्तों और मैं दिखाता heißt अच्छा इसकी जो है आज पास से हमने बाड़ कर रखे दोस्तों कि आप देख रहे होंगे गायवाय चर्ती रहती है यहां पर और यह जब भुछ जाएंगी तो नुक्सान करेंगी दोस्तों यह देखिए तो आईए हम चलते हैं और दिखाते हैं हमने क्या कर लगाया है उसमें दोस्तों हमने यहां पर भी ताला और जंजी डाल रखे दोस्तों ताकि कि ए्री की तो म्रेख यहां पर जा रखे जिए अ जाएंगी टी का जाएंगी ए्री किस्तों हम तेए वाला बाएंगी ध्र है प्रवाइब दोगर लाएं कि बुल शाए प्रवाइब हमादे कि प्रवाइब दोगाईर प्रवाइब दोगर दोगर दोगर। लगा रखाया दोस्तों ताकि पानी दे सकें इससे हम ये कुछ प्लवारी भी लगा रखती है कि और ये कुछ बेल लगा रखिए और एक बेल वह लिस्किट का लगा रखता है दोस्तों कुछ देनी कि कि अब्रूब का भी प्याड़ है दोस्तों अच्छा यह रही दोस्तों मिर्च कि अरी मिर्च दो हम खाने पाते हैं दोस्तों इदर देनी पड़ते हैं लोगों को काफी लगा रखें दोस्तों और यह राद दिया दोस्तों क्योंकि इस साल जो है गर्मी कम पड़ी है तो यह अभी तक चल रहा है दोस्तों और यह भिंदी के पेंड़ लगा रखें कुछ दोस्तों और यह रही अर्वी कि यह देखिए भिंदी भी आई हुए दोस्तों यह देखिए भिंदी है और यहां पर हमने सेम लगा रखें है यह देखिए और यहां पर दोस्तों एक हमने यह हट डाल रखी थी लेकिन भी बेकार हो गई है यहां तो अच्छा है दोस्तों अगर खाली जगा पड़ी है तो इसमें आप सब्जिया लगा लें इनमें कोई दवाई नहीं लगाते हम क्योंकि आजकल जो है दोस्तों बिना दवाई के कोई सब्जी पैदा नहीं होती इसमें खाली हम गोबर वाली जो खाद होती है वही लगाते है दोस्तों और सच मानिये दोस्तों सब्जी हमने खाई है इसकी बहुत ही ज्यादा स्वाधिस्ट होती है तो दोस्तों कहने का मतलब यह है कि अगर आपके पास भी अगर कोई खाली जगा है तो आप भी लगा सकते हैं इसी तरीके से अगर आपको थोड़ी नॉलिज है ठीक है और मैं ऐसे ही वीडियो बनाता रहता हूं कि और जा-जाकर खेतौ में दोस्तों क्या लगा है कौन सा सीजन चल रहा है आप मेरे मारदियम से भी सीख सकते हैं दोस्तों ऑर क्यों आप अब भगिया खाएं स्वस्त खाएं बिना दवाईयों का खाएं दोस्तों क्योंकि वैसे ही आज कल बड़ा केमिकल वाली दवाईयां चल लेएं दोस्तों जो बहुत नुकसान करती है हमारे शरीव को तो अगर आपके पास छतका भी आप उपयोग कर सकते हैं दोस्तों ऐसा कहीं में वीडियो अग लगा सकते हैं दोस्तों और एक खाने के लिए बहुत है दोस्तों कहने के लिए दो मिर्च के न। काफी होता है एक खर के लिए ताजी rust तो यही हम वीडियो को करते हैं खतम दोस्तो और मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए भाई भाई दोस्तो